नमस्कर दैनिक शिंटाई में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है लोग सबा के चुनाओं का दोर भी चला गया रिजल्ट भी डिक्लियर होगे पर उसी बीच चंदन दत्ता जो हमारे साथ है कोटली क्लोनी विलफेर टरस्ट के जो चेर्मेन है उन्होंने कहा था कि महाकाल का अशिरवाद मिला है और मुझे सपने में आकर उन्हें ने कहीना की आशिरवाद दिया ता चोधरी लाल सिंग होंगे विजेता पर लगता है माकाल जी कहा अशिरवाद मिला तो सही पर कहीना की नराजगी नजर आई है आज इस समय चंदन दत्ता जी चली जानते हैं इनक कुछ भी पाना संबव संबव तो फिलाल आज बात करते हैं जै महाकाल जैस्री महाकाल जैसे मारा आप बड़े भगता हैं महाकाल जिसने पिछले साल की 2019 की अगर आप काउंटिंग करें या मदगरना देखें या फिर चोदरी लाल सिंग्धी को देखें कि 15,000 वोट मिले थे 15,000 वोट से 4,65,000 वोट लेना और जो कॉंग्रेस की टिकर से उन्होंने चुलाव लड़ा इस पार पिछली बार निदली लड़ा आप मैं मानता हूं इस चीज को मगर एक डेड़ दो परसंट वोटिंग शेयर से सीधा 41 परसंट वोटिंग शेयर लेना आज डॉक्टर जदिंदर सिंग जी का 50 परसंट वोटिंग शेयर है उद्धंपूर डोडा और कटुवा कॉंसिचेंसी में और लाल सिंग जी का 41 परस सब्सक्राइब करेंगे हार हुई है मगर इस हार में भी जीत है इस आपने हिंदोस्तान में देखो जनता ने कहां मतलब मद्दान आज एक ना इको की हार हुई है जो यह कहता ना मैं इस मैं की हार हुई है आज बीजेपी की हार नहीं हुई बीजेपी में जो मैं वेक्टर आ गया था ना कि मतलब मैं ही मैं हूँ हमने जो डिसीजन देना है जो बीजेपी का वरकर है उसकी नहीं सुननी जो बीजेपी के जो दिन रात एक करते हैं जो बीजेपी के सरपंज है डीडीसी मेंबर बीडीसी मेंबर उनको दरकिनार करके उनका फीड़बैक नहीं लेते हुए जो परबारी बनाए है उन्होंने अपनी ही पर वोटिंग देखें कितनी डिकलाइन हुई है पिछली पास जूगल की शोर जीने साथे नौव लाक वोटों की जीत ली ती इस बार इसका खामयादा इनको बहुतना पड़ेगा अभी तीन मीने के बाद चार मीने के बाद असेम्बली एलेक्शन्स हैं जे अनके में आप देखिएगा इन्होंने खुद ही जो रॉंग प्रोसीजर सेलेक्शन आफ कैंडिडेट्स का किया है उसका खामयादा आज कांग्रेस क कि स्ट्रॉंग वेव जमूंग खिते में खासकर बन चुकी है और कांग्रेस 29 सिटों में से मैं आपके चैनल में दुबारा बोल रहा हूं कांग्रेस के काते में सो भी नहीं पूरा कर पकर पाई नहीं मैं अगामी असेंबली एक्षिंस की बात कर रहा हूं वो तो बिल्कुल को साइड पर रखी जो आपने हमने आपको पहले ही बोला था देखिए हम किसी पार्टी का ना ही फेवर करते हैं ना किसी के खिलाफ है ज बुझे सपने में चोदरी लाल सिंग जी को गले से लगाया और जी तो मैं पहले डिकलियर कर दो आपने मिठाई भी शाद किलाई थी और आपने का चोदरी लाल सिंग जी वहीं तो मैं कह रही हूं आपको नहीं करने चाहिए असे टिपनिया जो बाद में इसमें कोई एक जमू कश्मीर में कॉंग्रेस का बहुत जादा रिवाइवल हुआ है बीजेपी के रॉंग सेलेक्शन प्रोसीजर से कॉंग्रेस कभी रिवाइव नहीं करती जमू किते में यह जो बारती जंता पार्टी के तरुन चुक अशिल सूध यह जो अला दिकारी पीजेवे की मैं बारती कॉंवा करेंस के टिए सं All in Douglas राका कि जो यह नहीं को शरीधर कि आपने से नहीं आया चोदरी लाल सिंग को बदरवा से नगीना से पाडर से किस्तवार से सवाल को गुमारे हो पालिटिक्शन की तरह सब्सक्राइब को बाद चल जाएगा अभी दो सीटे राजसभा की मेंबरा पालियामेंट की कांगर्स खाते से आएंगी आप यह मत समझिए चोदरी लाल सिंग और रमन बला दोनों रेस में हैं इन दोनों में से जम्मू की रिप्रेजेंटेशन पालियामेंट में भाजपा को मात देनी हैं और बड़े-बड़े दावे किये थे के क्लीव करेंगे और कुदी दूर भी लेकर मिलेंगी कई भी स्ट्रॉंग सरकार फिर नहीं बन पाई बारती जनता पार्टी की बड़ा क्लियर है पूरे हिंदोस्तान में जिसका एक बार तीसरा टैनियर मु प्रसीजर अडॉप्ट करके सेलेक्शन क्राइटीरिया जो कैंडिडेट्स का रखा वो जम्मू के बीजेपी के वरकर्स और जम्मू की बावनाओं के खिलाफ किया जिसका खामिया बारती जनता पार्टी को बारी मातरा में वोटों की गिरावट के साथ चुका ना पड़ा अगर अगर फैसला लिया हाई कमाने पार्टी हाई कमाने इसके बवजूद भी भाजबा कही नहीं तो दोनों जो जिनको करेंडिटे पिछली बार 10.5.8.9.8 वोटों से जीत होती है इस बार 90.000.001 वोटों से जीत होती है जीत होई ना चैए एक वोट से हुई है आप पहर पूछ रहा हूं आप किसी पार्टी से नहीं कि अगर कॉंग्रेस का रहा है यह बात तो माननी पड़ेगी जमू के लोगों को माननी पड़ेगी मीडिया को माननी पड़ेगी लोग लोग एक तरफ से अगर बात करें उदूपुर कट्वा डोडा की सीट से डाक्टर जितंदर सिंग जीते हैं पर जो हमारे वीडियो पर कमेंट रहे हैं सारी जनता ने बले वाजपा के कारे करता हों बले विबक्षो सब ने कहा हमने वोड जो दिया है मोदी जी को दिया इन दोनों के चेहरे देखकर नहीं दिया यह साथ तरफ इसे कहने से हम पीचे नहीं अटेंगे हो सकता है इसका परिणाम जो आने वाले एसेंबली इलेक्शन में भाजबा को भुगतना पड़े क्योंकि साथ तोर पर लोगों ने लिखा कि हम ने इन चेहरों को देखकर नहीं दिया चाहे वो डाक्टर जेतंदर सिंग जी है चाहे वो जुगल की शर्मा जी उनने कहा कि हमने अगर वोट दिया सिर्फ मोदी जी को दिया आप दोनों को नहीं दिया बिल्कुल और इसी लिए मैं कह रहा हूं मेरा चोदरी लाल सिंग जी दोबारा यही रिपीटिड कैंडिडेट्स जम्मू की बावनाओं के खिलाब पार्टी हाई कमांड ने जबकि यहां से सुनने में आया कि फीड़बैक भी नहीं किया इन कैंडिडेट्स का किसी ने फीड़बैक नहीं दिया कि यह रिपीड करें तो फिर हम जम्मू के वासी कि उसके बावजूद भी अगर एक तरफ से जुगलकिशो शर्मा जी जीत गए एक तरफ डाक्टर जी तंदर जिंग जी जीत गए तो साथ तर पर कहेंगे जनता उन परिशानियों से कुछ है जनता को कोई जनता यह चाहते है कि मोदी जी देश के परदान मंत्री रह मैंने मैंने आभी के इंट्रविव में कहा था मोदी जी से हमें कोई बैर नहीं 308 सीक मोदी जी लेने यहां जम्मू की दो सिक देदें क्यों दें Congress as a Congress candidate को नहीं समर्तन क्यों क्यों क्योंकि BJP के जो आला अधिकारी है जो JN के BJP UT के जो High Command के लोग है इन्हों ने अपने लोगों को नहीं समझा अपनी लोगों के आप किस बात के President आप किस बात के परबारी आप किस बात के किसी भी ओदे पर काम कर रहे हो जब आप बात अमिशा के सामने गरत के नहीं बोल सकते जब जम्मू की अवाज मुदी साथ के कानों तक नहीं पहुचा सकते आपको अस्तिफा देना चाहिए जो आपका सो परसेंट वोटिंग शेयर से लेके दस परसेंट इतना डिकलाइन हु है एक वोट से जितना भी जीत होता है जी 2019 में थी जी 2014 में थी जब तस लाग मोटों के मार्जन से जीते थे आज क्या जीते हैं अभी आपने कहा मेरे को कि मैं कांग्रेस को नहीं बलके चोधरी लाल सिंग्जी को सपोर्ट कर रहे थे आपके आपके उनकी जो एक बड़ी अ अभी वाले नेता हैं आप उनकी नीतियों से प्रभावीत हैं और साथ इससाथ आपने कहा कि समय देखिए कांग्रेस ने काफी हद तक वोट उनका जो उनके गिरावर की जगा बड़ा है तो आप आप कांग्रेस के नहीं मैंने बोला को केंडिडेट्स को सपोर्ट किया नह हम जैसे लोगों को मेरे मेरा नहीं हमारे जैसे जम्मू किते में बड़े लोग हैं जो वबिन और्गनाइजिशन से काम कर रहे हैं और जम्मू की जंता को देखना है कि किसको को वो शक्स काम कर रहा है जो सही माइने में जम्मू की एस्परेशन को असेंबली में कांसलर में और या फिर पर्लियमेंट में उनकी वास बूंचा सकता है जम्मू के लोगों को चाहिए आप देखिए ना अगर वो एक रावन नाम का इंडिपेंडेंट केंडिडेट बीम पार्टी का वो उसने बीजे पी और समाजवादी पार्टी को हरा दिया इंडिपेंडेंडेंडें साड़े तीन लाख मारजन के विनी मारजन वोटों से जीता आप देखिए अयोधिया में क्या हुआ योधिया का जो एक निन्नाय के ये तो मोधी जी के खिलाफ नहीं है इसमें वो नहीं है सुनने में आ रहा है कि जो हमारे योगी जी हैं उन्होंने जो कैंडिडेट्स की लिस्ट दी थी हाई कमांड को क्योंकि यूपी को वो देख रहे हैं वो अपने हसाब से यूपी को चला रहे हैं और जितना क्राइम था वहां पर वो रिड्यूस भी हुआ उनके कुशन ने ततव में उनकी रिकमेंडेशन को भी हाई कमांड ने जो प्रवारी इस थे जो न आज इनको सब्सक्राइब करें जमूरी आसी की बात करें आदुपूर डोड़ा की बात करें तो अगर आपको लगता अगर इन्हीं कैंडिडेट के चेहरे बदल दी होते हैं और कोई और कैंडिडेटा तो जो फाइदा आज कांग्रस को वोट के मादिम से हुआ वह पूरा का पुरा बाज़पा को जाए बिल्कुल 101 परसेंट मेरा यही तो कहना है लडाई ही मेरी यह है मेरी लडाई है कि अगर इसकी जगह किसी भी बारती जनता पार्टी के कैंडिडेट को दविंदर राना को दी होती या कोई और सुनीन सेथी को दी होती या किसी शुनीन शर्म यहां से जब जितनी प्रदेशन हुए ना हमने किसी को जनता के साथ खड़ा होते हुए नहीं देखा अब किस्त वाड़ के हैं मैं जो मेंबर आप पार्लेमेंट की बात करो मैं सेंबली की रश्मीरी बात नीं कर रहा है अगर अगर सब्सक्राइब को देखते हैं कितना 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 घमासान होने वाला है और जो जनादेश इस बार वोटिंग शेर के माधियम से जो विनी मार्जन से अगर आप डेटा देखें तो कहीं ना कहीं मैं कह रहा हूं कि कॉंग्रेस का बीजेपी हाई कमांड की नकामियों की की वरकोरेशन अपरेशन में और इसेंब्ली एकशन में और जबारा जब असेंब्ली WILshop Lenu के मताबिक या जम्मू के शिविलाइज सोसाइटी के मताबिक इन्होंने कैंडिडेट्स और टिकर्स और डिस्रिब्यूशन नहीं की फिर अपनी मन्मानी की तो बारी खामियाज अब उक्ता पड़ेगा बारती जनता पार्टी को एक बार मुझा पनी आपको नहीं लगता कि ने चहरों को सामने लाना चाहिए और क्यूंकि यह भी कहिना की फार्टी के बाति की बात नी करेंगे जाए आज पायाजा उन लोगों को टिकर दी जाती है तो जिसका हम्याजा के आव्जंता को बुगतना पड़ सकता है देखिए कही ना कही आज आप यह जो कॉंग्रेस का बड़ा हुआ वोटिंग शेयर देख रहे हैं ना यह कही ना कही वह रूठे हुए कटर बीजेपी के लोग है उन्हीं ने वोट डाला है वो डाइवर्ज हुआ है वोट वोट डाइवर्ज होके गुसे में यह एक अपना दुबारा आ गया तो जम्मुः परेशिंट के लिए आपके लिए पर महाकाल आपसे नराज है पका मुझे लगा ने ने महाकाल जी का बड़ा अशीरवाद है और उन्होंने पूरी पुरे अशीरवाद हिंदूस्तान में पर जो ने जो सपना आपने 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 जीते कोई हो देखिए मैं कहा रहा हूँ जो होना है उन्हें की इच्छा से होना है मगर उन्होंने बहुत शीरवाद दिया चोदरी लाल सिंग जी को ये लाल सिंग जी को भी पता है जितनी प्यार उनको एक 14 दिन की कंपेनिंग में मिला उनको जितना प्यार उनको इस 14 दि आपके चैनल के मादम से बता दो यह जीत है रश्मी जी खली एक नमबर लेके आप देखी आप देखी आपने सेलिबरेशन मैंने तो मिठाई बांटी मैंने सेलिबरेशन की है आप चेहरे पे खुशी ने को ना मेरे मेरे मूँ कैसे लाल हो गया हुए यह से बड़ी खुशी किया है आज मैं गरंटी से कह सकता हूँ कि चोदरी लाल सिंजी ने जो बारी वोट लिया है जो पीमों में बैटे हुए अब उनको पीमों की गुरसी नहीं मिलेगी जो 2014 से लेके 2014 तक प्राइम निस्टर आफिस में पीमों के मंत्री बनके बैटे थे अब उनको भी पता चल गया सेंटर की हाई कमांड आला अधिकारिंगो भी पता चल गया कि कितना कारे किया है और वरकस उनसे कितने खुश है अब कही न कहीं जो मनिस्टरी जैं वो भी सोच समझ के बांटी जाएंगी और वो एक मेंबर आप पार्लियमेंट सांसथ की बूमिकाही निवाएंगे और चोदरी लाल सिंग्जी के जितने भी समर्थक है मैं उनको अश्वासन देता हूं कि उनके कोई भी काम होंगी वो चोदरी लाल सिंग दिन रात एक करके उनके काम कराएंगे वो जनता की बीच में और रहने वाले सब matar से जितका सेरा ..... चिंता का आखरी वैसला निर्ब नेहीं सर्वपरी और ले से हारे तो जनता का व्यद्धा पप्र पिछा किया के थीसरी बार है तो जनता के फैसले को तो हम नहीं निकार सकते पर वही बात करें वह एक तरफ से देखना लगता है क्या लगता है कि आज जो लुटसबा के चिनाओ के जो रिजल्स आहें वो आने वाले इसम्बली चुनाओं पर भारी पड़ेंगे ये फिलाल आने वाला समय बताएगा और चंदन जी क्या कहेंगे आखरी चाहिए एक बार फिर कहूंगा स्यासी पार्टी हो क्या मैंसे देना जाएगा इस पर मत बोलिएगा क्या मा काल जी का मुझे अगर मेरे मुझे सपना लिखा होगा तो मैं आप बताईए सपने का दूसरा मैं आपके चैनल के मादें से सियासी पार्टी को यही बताऊंगा यही मैसेज देंगा वो किसी भी नैशनल पार्टी का हिस्सा हो मगर अगर आप जम्मू के एक असेंस को नहीं पकड़ेंगे जम्मू के लोगों की बावनाओं को नहीं समझेंगे चाहे आप BJP से हो चाहे कांग्रेस से हो तो आपको चंदन दत्ता खास कर बिल्कूल समर्थर नहीं देगा क्योंकि जो जम्मू के इितिक से कम्प्रोमाईज करके आप कुरसियों पे बैठें और राज करें और हमारी ब यार दिया है और आप इस कुर्शी पे बैटे हो तो महा काल का शीरवाद समझें इसको और अपना दाई तक पूरी इमानदारी से और पूरे कर्मत तरीके से जनता की बलाई में कराई है अगर वो अपनी एक टीम वर्क की तरह काम करें और हर एक वरकर का फीडबैक लेकर चले तो मैं समझता हूँ साड़े चार सो भी पार करेंगे वो और मोधी जी का सब्दा पूरा होगा क्योंकि मैंने कभी नहीं बोला कि मोधी जी मारे देश के प्रदानमंतरी नहीं बने वह एक यूगपुरिश है उन्हों अकेला बंदा विरश्मी जी एक मले नहीं बन सकत अपने दम पे वो अकीला शक्स 543 सीटों पर कंपैनिंग करके इंडी घंडबंदा ने भी जारों जोर लगा दिया मौधी जी को हराने लिए उसमें कोई उनमें कोई देविक शक्ति है वो रूप है देविक शक्ति का यह इस बात को मैं सिर मात्य से समझता हूं मगर एडमेंड होके राज नहीं किया जाता राज एक हिटलर तरीके से ने किया जाता यह 2004 डेमोक्रेसी है अपने वरकर्स के फीडबैक को दरकनार ना करें उनकी आवाज सुने और हो सकता है अगर अगर योगी जी की बात सुनी होती या जहां से इनको हार का सामना पड़ा करना पड़ा हरयाना से या किसी पंजाब से या जम्मू से जम्मू से तो जीते ही हैं तो आज यह जो आखने हैं शक्त सरकार इनका लक्ष तीनसौ पार होता आपने कहा है यह मेरा सपना नहीं मेरा विश्वास है मैंने बोला मैंने बोला सपना नहीं है मैंने बोला यह सपना तो आया पर यह सपना नहीं समझे विश्वास समझे ना मैंने सपना बोर यूज नहीं किया मैंने विश्वास बोला, सपना आप बोले, आप बोले, बता के, चलिए माइक शना रहे हैं, आप अपने देखा, और सपने में महाकार जी ने चुधिलाद सींगी को, देखिए सपना नहीं, वह एक विश्वास है, सपना नहीं, वह एक मैनिफेस्टेशन होती है, वह इशारा बोला तो सही न, आपने हमें बोला तो तर बोला सपना है, मैने का सपना नहीं, रिस्वास है, यह विश्वास है, मेरा महाकाल पर विश्वास है, वह आप अपना ने भी सुन लिगा, आप भी पॉलेटिशन बाल गयो, आप पॉलेटिशन बाल गयो, आप पॉलेटिशन बा चली जी यह थे हमारे साथ कोटली कलोनी वेलफेर के परधान चंदन्दत्ता जी और सोशल एक्टिविस्ट यह नी समाज से भी चंदन्दत्ता जी हमेशा सुल्ख्यों में रहते इसलिए कि जब करोना काल से हम इने वाच करते हैं तब से इन्होंने गरीबों की मदद करना तो इसलिए चली जानना भी जुरूरी था कि जो इन्होंने कहा था उस समय पर इन्होंने कैसे अगेसे अपनी सवालों का जस्टिफकेशन दी है और चली देखना कि क्या आने वाले समय में अगर एसेंबली एलेक्शन होते हैं तो चंदन्दत्ता भी उस रनभूमी में उतर जवार